सत्च रियकाल, साहित अक साथ चैनल ते आप जिदा स्वागत मैं हां हर्मीत कौर आज दी क्लास बेच साहित दे रूप निक्की कहाणी बारे जर्चा करन ले हाजिर होए हां सो चैनल ते नमे जुड़े विद्यार थी चैनल नुँ सब्सक्राइब करन दे नाल नाल बैल दा बटन भी दबालबो ता जो और वाडिया वीडियो वीद वाड़े तक समय से पोज़ दिया रहें और नाल दी नाल चैनल दी प्ले लिस्ट दे विच जाके नमे जुड़े विद्यार थी अपनी क्लास दे नाल संबंदित प्ले लिस्ट नो ओपन करके उस विच हों तक जारी कीतिया गईयां जो लेक्चर लड़िया ने उना नो सोणके तुसे आपनी पड़ाई दे नाल संबंदित जो भी जानकरी हासिल करना चाहो कर सकते हो सो आओ जोड़े हां आज दी क्लास दे नाल सबतो पहला साडेलई ये जानना जरूरी है कि निक्की कहानी जो है उस दे मुड़ी जान पशान जा पूमी का वजों की कहा जा सकता है पाल निक्की कहानी जो है आदनी गल्प साहित दा एक लगू रूप है असल देविट वर्तमान समय विच हर पाशा दे साहित रूप पांदर निक्की कहाणी जो है वो प्रतिने साहित रूप देवचों उपर के सामने आई है क्योंकि इस साहित रूप ने थोड़े समय अंदर भी बहुत वड़ियां प्राप्तियां हासल कर ले हैं क्योंकि जिन्नी गहराई, सच्चाई, इमान दरियते, कला कौशलता देनाल व्यक्ति, परिवार समाज यते, युग जेतना दे जो बिम्भन इस साहित रूप दिविच पेश हो रहे हैं, उनने किसी होर साहित रूप दिविच पेश होने संब भी ही नहीं हैं असल दे विच आध्मिक निक्की कहाणी जो है, नमी पुझेवादी अर्थ विवस्ता अधेन पश्रम विच पैदा हुया एक लगु बिर्टांत है, जे इस्तों में सुखाले टांगनाल कहना हुए, ता आध्मिक निक्की कहाणी गल्ब साहिता ओ रूप है, जिस विच अनेक पक्खी जीवन्दा केवल इको पाख दर्साया होंदा है, ठीक ओसे तरह जिस तरह एकांगी देविच असी पिछली वीडियो देविच चर्चा कीता सी, कि जिमें नाटक देविच जीवन्दी पर कूर्ता नूं ब्याने जानता है, सुमगरता नूं जीवन्दी हर पाख ब नूं जीवन्दी किसे एक पक दर्सायंदी है, और एकांगी वांग जो है इस ते विच जो कटना दा वर्नन होंदा है, वो नाटकी वर्नन होंदा है, नाटकी वर्नन होंदा है। है कि चाटपटा अते हरानी प्रया वर्णन होंगा है विद्वाना ने जो वक्ष परिभाशावा नितिया निक्की कहानी दे बारे उना बारे वी साधेले जानगारी हासल करना ज़रूरी है सब तो पहला अटगर एलन प्रो अनुसार जो उना दी डेफिनेशन है उना दी प्रिभाशा है कहानी बारे वो यह है कि निक्की कहानी ओ गर्द गथा है जिस विच आरंभ अते आन्त ही महत्तरपुर्ण होंदे हैं दुझे पासे एच जी वेल्ज अनुसार निक्की कहानी एक जेही कथा है जिसनों वी कुमेंटा विच पढ़िया जा सके अते जो पाठक नों प्रभावशाली टांग देनार मान सिक हलोना देवे सबस्ट है कि एकांगी वांग दो है इसना आकार भी शोटा होना बहुत जरूरी है इसे तरह एलरी सिजविक लिख दे हन कि निक्की कहानी एक कोड़ दोड वांग है जिस विच आरंभ अते अन्त ही महत्तरपुर्ण होंदे हन दोजे पासे जो पंजाबी चिंतक हन विद्वान हन उनना ने आपने विचार जो हन निक्की कहानी बारे जिन्द्या होया किहा है जिमें जुगंदर सिंग राही हन उनना अनुसार निक्की कहानी आपनी बढ़तर बूरतर अते चरितर करके दूजे साहित रूपा नालों निक्की अते पेंड होंदी है संसिंग सेखों अनुसार निक्की कहानी में जिक तिखी चुंज होनी चाहिए थी है एक संगीन दी चोंज बर्गी एक तीर दी चोंज बर्गी जो सिद्धे सुनन जा पड़न वाले याँदे देलेवेच खुब जावे डॉक्टर दलीब को टिवाना दे विचारा अनुसार कि अज दी कहाणी मनुख नो हैरान करन लई उस दी उत्सुता जगाउन लई ऐ सधारन पात्तर असधारन कटनावा लब-लब के नहीं लियाँदी सगों उस सधारन मनुख दी सधारन जिन्दगी दी गल कर दी है तो ये परिभाशा मा जुखन इवी एना कुसानों सपर्ष्ट हो रहा है कि निक्की कहाणी जो है आधनिक पंजाबी साहे दुरूप नालों सब निविकली भी है और जो है पाठिक दे उते बहुत ही गहरा प्रभाब पौन वारी है और इस ते नाल नाल ए सधारन मनुख द लग दे नाल ए है कि आपने कलेवर विजलैंडी है इस तो अग्या आजान दे हन निक्की कहाणी दे प्रमुख लच्छन क्योंकिनकी कहाणी दे प्रमुख लच्ष्णा दे घीचों जो है इकांगी वांग लग पग बहुत सारीयां समानताओ ब हैं क्योंकि सब तो बड़ि गल है इना देविच प्रभागती एकता होनी बहुत जरूरी है जिस तरह इकांगी विच भी प्रभागती एकता है और निकी कहानी नी क्योंकि इस देविच भी प्रभागती एकता होनी बहुत जरूरी है और इकांगरता जो की पाठक जान सुरोते नुदू है इकांगर्चि जो विछारा प्रवा रवा पोड़नय काई तब संख्येपता जो एक होर बड़ी निशानी गुंकिन contemporary a Pag पेशगरन देविछ सफल हुएगा और नाल दी नाल इस देविछ तीबरता अते तीखन तादा होना भी बीहद जरूरी है जो की निक्की कहाणी जो है सफलता दिया लिहांते अगेल जाण देविछ साहई से दूंते हैन इस तो अगे आजान देहन निक्की कहाणी त weakness क्योंकि कोई भी साहित रूप है उस दी जो असी चर्चा है कि न मुडले तक्ताने धारते ही कर सकते हैं कि उस दा विशावस्तू या कथावस्तू की स्तराना है प्लाट या गोंद की स्तरानी है पाशा शेली उदेश वातावरन या सिरली सो विशे दी जेकरसी गल करिये ता निक्की कहाणी दा जो विशाखेतर है वो बहुत ही विशाल हूंदा है पाव इस दा जो सीमा खेतर है वो विशाल हूंदा है या विशाखेतर या कथा वस्तू देविच्च जो विशे लए जान दे हैं क्योंकि लेकक जो है आपने चोगे वस्तु बढा के पेशकरंदी कोशिच करदा है निक्की कहाणी दे कथा वस्तु बारे जो अंग्रेज चिन्तक हन ग्राहम बैलफुम ओना दे विजार हन की निक्की कहाणी गुन लिखन दे तेन टंग हन पहला टंग है कि तुसी कहाणी दे पहला जो उस दे पात्र हनोना दी चोन कर लगो और पात्रा नू जो है कहाणी दी कटना या पस्तितिया दी मंग अनुसार उना दी गल्पना कर लगो दूजा टांगे है कि पहला तुसी जो है पलाट विच पात्रा नू फिट कर दगो और तीसरा है कि किसे वातावर नू लेके उसे नुसार कट नावा आते पात्रा नी कल्पना किती जा सकती है सो विशे नू जो है किना टंगा देनाल प्रगटाया जा सकता है इस बारे ग्राहम बैलफुर ने सेध देन दी कोशिश किती है और इस तो बार आजन दा है पलाट जान गोंद पाव निक्की कहानी ही नहीं साहित दा कोई भी रूप जो है उस दी पलाट या गोंद जेकर दर्शकान या सुरोतियान आपने नाल जोड के रखन देविच बन के रखन देविच या उननों इकागरचित हो के विशे नाल जोडन देविच सफल हो सकता है और इससे ते ही कहानी कार्दी या कहानी जी सफलता निरपर कर दी है और इस ते लई जो है कहानी जी गोंदी त तोर जडियों सुभाव होनी जाएगी है क्योंकि सारी कहाणी देविच्ज जो है सारी अंकट नानाव, लड़ी वार तर्तीब वार फेटकितियां हुंदी हैं जे उना देविच्छों कोई एक भी कड़ी या लड़ी जडियों वो खिंड जाएगी ता कहानी ता प्रभावी खिंड जाएगा पाठक जो है उस दे विद बूरियत महसूस करेगा नीरस महसूस करेगा पाठक में उस दे विद जो एक कलात्मक रस दी अनुभुती होनी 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 है या कहानी रस दी जो प्राप्ती होनी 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 है उस तो वंजया रह जावेगा सो किसे भी साहित रूप दा और खास करके निक्की कहानी जो पलाड जो है बेहद गुन्वा होना चाहिदा है इस तो बार आजान दा है पाशा शैली क्योंकि बार बार असे पिछले जो साहित रूप कीते हैं उना देविच भी चर्चा कीती है कि पाशा जो है रचना देविच एक टुक्वे शब्दा दिनाल एक रास पैदा करन देविच कारगर से धुन्दी है सो सफल कहानी दे लई बेहद ज़रूरी है कि जो कहानी कार है उसने बहुत ही चंगी अंदाज देविच उसने चंगी शैली देनाल कहानी जो है लिखी होए और कहा कहानी दी पाशा जड़ी है जो बूल चाल दी पाशा होनी सरल पाशा होना बेहद ज़रूरी है और पाठ का दे रुद्वे अनुसार जो पाशा है उसने चोन होनी बेहद ज़रूरी है क्योंकि जो कहानी कार है उस दी पाशा अथे जो कहानी देविच ले पातर हन उनना पा हम अनपड़ भी हो सकदे हम पड़े लिखे भी हो सकदे हम सो उसे तरह उना दी पाशा देवेच जो है अपने अपने रुपे दे मुताबक शब्दावली दा प्रियोग करना जो है वो बहुत जरूरी होने बढ़ता है इस तो बार आजन्द है उदेश तो कि कोई भी साहित र उदेश जरूर होनदा है किसे ना किसे मकसद ले अपने कारजनों विड़दा है सो साहित कारज दो किसे साहित रुप जी सिर्जना करदा है किसे रचना ने सिर्जना करदा है ता उस ते उदेश दा कल्यानकरी अगाम अदू उसारू पते जीवन नो सेथ देन वाला होना ज पाठकंद विच श्राही जाहेगी या पाठकंद उत्ते परभाप पाउंद विच शफल होगेगी इस तो बाद आजानदा है वातावरन तो कि वातावरन जो है उस देश कालदा भी हो सकता है जिस्ते विच्छों विशाया कटना चुनी गई है और जो कहानी में चले पातर हन उना दा मानसिक या मनोवियानिक पदलते भी वातावरन लों लिक्के जा सकता है और बारी वातावरन जो है उस दा भी वरनन कीता जा सकता है ते सिरलेख जो है ओ कहानी दा पाब कोई भी साहित रचना जो है जेकर उस दा सिरलेख जो है ओ खित पाऊ है विशेदेनाल सिद् अर्थ परपूर है तो रचना जो है पाठका दिल्दे विच एक थना दिल्दे नाल खुब जावेगी जो एक संसे शेकों ने किया है कि कहानी विच एक तिक्खी चुंज होनी जाहिए है एक संगीन दी चुंज वर्गी एक तीर दी चुंज वर्गी जो सदी सुनन या पढन झी चुकों विच और जीगर कहानी गार इना सार्यां तक्तानों त्यां दे विच रख के कहानी जी सरज्णा कर दा है कि ऐ शेक्ष सारी तत्त्य ूपलिबांत बड़े सुचज्य टांगे नाल निकल के सामने आँदे हैं या पाठक नो या सुरूते नो पर भावित करन देविच सफल हो जाँदे हैं ते ओ रजना जो है एक सफल रजना ना दरजा अख्तियार कर जाता सकती है जिकर सिटे बजों या समुच्चे लोग देविच निचोड देविच कहना चाहिए ता कहानी जो है इसना मूल मंतव जो कहानी कारदा वो कहानी दसना काट होंदा है और विशेश के समदा एक अगर चेहा परभाव पोना वदेरे होंदा है क्योंकि निक्की कहानी समा गुजा कारण वास्ते नहीं सिर्थी जानती और ना एक इसे विशेश परकारदा ग्यान देन वेच ही लेखक दे दिल्चस्पी होंदी है सब निक्की कहानी दा पाठक दे मन नू चेतन कारण दे विच जो है अपना रुची बदेरे राग दी है क्योंकि पाठक दे मन दे विच एक जागरूकता पैदा करना जहां कहानी कारदा मकसद होंदा है एक जो होर नुकता देन योग है कि संकेत तते संजन दे परियोग कारण निक्की कहानी बहुत सारी अंगला पाठका दी सूझ बूदते शाट दे दिया क्योंकि इस दे विच जो है कोई नैतिक उपदेश देना या परचार करना या सिख्या देना जो मुख मंतर नहीं होंदा निकी कहानी जा इस दा मनोरत जो है जीवन दे अंगोले या अंपशाते परम्हत जो बहुत ही महत्व पूर्ण या जो बहुत इंपोर्टेंट पाख हों दे हन जिन्दगी दे या तत हों दे हन उनना दा इसलेशन करन दे नाल नाल उस गलनों उस तत में बड़े संकेतक टांग दे नाल अते संजम दे नाल उसमों पेश करना होंदा है और बाकी जो है उसमों पाठका नहीं सूज बूद दे उते शड़ देना होंदा है इसलिए क्या जानदा है कि निकी कहानी जो है इस दा अंत जो है वो बड़ा चटपटा होंदा है पाग अंत कहानी पढ़न तो बार जो है पाठक उसते बारे सोच्चंद ले मजबूर हो जानदा है और एही सूजबूज पाठक दे अंदर पैदा करना कहानी दा मुख मक्सद भी होंदा है तो उमीर है कि इनकी कहानी बारे चल्चय जो है विद्यार्थियां दे लेही काफी लाहेवंद साबित होएगी चैनल ते जो भी विद्यार्थी इस वीडियो नो सुन रहे ने उन्हानों ए जो आजदा लेक्चर है वो किस तरह दे लग गया है इस पर यह अपनी राए वी कमेंट बॉक्स दे विच जाके दस सक दे हो औ जेकर ए लेक्चर तो नो वद्या लग गया है थे होर विद्यार्थियां देनाल सांजा करके चैनल दे विकास दे विच भी अपना योगदान पास आग दे हो जो डुड़े रहना चैनल देनाल इसे तरह मिल दे हां अगली वीडियो दे विच तर तक ले इजाज़त तानु झाल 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 झाल